Hello friends, Divine Lights Association team के word of the day segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज का जो शब्द है या वर्ड है जो हम सीखने वाले हैं वो है tad. T A D, T for tango, A for alpha और डी फॉर डेल्टा, टैड। इसका मतलब होता है थोड़ा। तो चलिए दोस्तों, पहले हम इस शब्द का पर्यायवाची देख लेते हैं, उसके बाद विलोम और उसके बाद कुछ सेंटेंसेस। तो सिनोनिम्स या पर्यायवाची कुछ इस तरह से है। पहला पर्यायवाची होगा subtlety, S U B T L E T Y, subtlety. Next होगा smidgen, S M I D G E N, smidgen. Next है little bit, L I double T L E space B I T, little bit. और नेक्स्ट होगा स्मॉल अमाउंट, देखो S M A L L फिर स्पेस देके A M O U N T, small amount. तो इस तरह से चार, चार पर्यायवाची आपके हो गए, subtlety, smidgen, little bit, small amount. ठीक, अब एंटोनिम्स या विलोम देखते हैं। देखिए दोस्तों, पहला विलोम है whole, W H O L E, whole जिसको कहते हैं पूरा। और दूसरा विलोम है plenty, P L E N T Y, plenty. Next विलोम है abundance, A B U N D A N C E, abundance. ठीक है, चलिए अब हम कुछ सेंटेंसेस बना लेते हैं इस वर्ड से जो वर्ड है टैड। ठीक, तो पहला सेंटेंस बनेगा हमारा, Tad loves being in the limelight. जो थोड़ा प्यार होता है लोगों का वो बहुत ज्यादा लाइमलाइट में आ जाता है। ठीक है, next, could you turn the sound down just a tad. Could you turn the sound down just a tad, मतलब कि मान लो आपके घर में कोई आ, मतलब स्पीकर पे गाने बजा रहा है ना, और वो बहुत तेज चल रहा है, तो आप क्या बोलेंगे? Could you turn the sound down just a tad, क्या आप थोड़ा सा धीमा कर देंगे? ठीक है, could you turn the sound down just a tad. Next, it's a tad expensive. जैसे आपने कोई सामान देखा, ठीक है, तो आपके बगल वाले जो आपके साथ गए हुए हैं खरीदने के लिए, उन्होंने उस सामान का दाम पूछा शॉपकीपर से, तो उसने बताया, तो आपको लगा कि यार ये तो थोड़ा सा महंगा है, बोलते नहीं है यार ये थोड़ा महंगा है, तो आप क्या बोलेंगे ऐसे में?
It's a tad expensive ठीक है, ये थोड़ा महँगा है। ठीक? It's a tad expensive next है the story was a tad confusing ठीक है, एक बार क्या हुआ दोस्तों, हम एक स्टोरी सुन रहे थे जो कि किसी ने हमें सुनाया था थोड़े दिन पहले, ठीक? वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट थी, बहुत ही ज़्यादा, और वो बिल्कुल समझ से परे थी, समझ में ही नहीं आ रही थी। तो हम क्या कहते? अगर हमें ये वर्ड मालूम होता तो हम बोलते क्या? The story was a tad confusing ठीक है? वो जो कहानी थी, वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग थी। थोड़ा सा, थोड़ी सी बात उसकी हमें समझ में नहीं आई, ठीक है? Next Rashid seems a tad confused on the subject Rashid seems a tad confused on the subject मतलब कि रशीद जो सब्जेक्ट है टॉपिक है, उसमें थोड़ा सा कंफ्यूज लगता है है ना? Next investors have been a tad nervous since indigenous people rioted for several days in March मतलब कि जो इन्वेस्टर्स जो निवेशक रहे थे, वो बहुत थोड़ा सा नर्वस हो गए क्योंकि जो स्वदेशी लोग थे, वहाँ के जो शहर के लोकल लोग थे, उन्होंने दंगे कर दिए थे मार्च में थोड़े दिन काफ़ी दिनों तक। ठीक है, इसलिए इन्वेस्टर्स या निवेशक जो थे, वो क्या थोड़ा सा नर्वस हो गए थे। ठीक next I need a tad of salt please हमें थोड़ा नमक की ज़रूरत है। ठीक है? I need a tad of salt please ठीक है? Next the prices were a tad above average but they are of the high quality ठीक है? मान लो कि आप ऑनलाइन कपड़े देख रहे हैं। ठीक? तो ऑनलाइन कपड़ों की रेट भी आप देखेंगे। ठीक है? कितने कॉस्ट में ये खरीदे जा रहे हैं। ठीक? आप कितने कॉस्ट में इसको मंगवा सकते हैं कि आप पे कर दें। तो आपको लग रहा है कि ये थोड़ा सा जितना दाम उसका होना चाहिए था, उससे ज़्यादा है, लेकिन कपड़ों की क्वालिटी अच्छी है। तो आप क्या बोलेंगे? The prices were a tad above average but the clothes are of high highest quality है ना? तो मतलब कि जो प्राइस है इसका, वो अबव एवरेज है थोड़ा सा, ठीक है? जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा है, लेकिन क्वालिटी कपड़ों की बहुत अच्छी है, ठीक है? Next the fish was okay but the chips were a tad greasy मतलब कि जो फ़िश है, मछली है, वो तो चलो ठीक थी, लेकिन जो चिप्स है ना, जो चिप्स थी, वो थोड़ा सा सील गई थी, अटाट ग्रीजी, थोड़ा सील गई थी, महरा गई थी, ठीक है, ग्रीजी उसी को बोलते हैं, ठीक। तो चलिए दोस्तों, ये सेंटेंस खत्म हुआ और इस सेंटेंस के साथ हमारा ये सेगमेंट भी खत्म हो गया। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे, वो ये कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।